हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस वीडियो में मैं आपको Maths Pedagogy का टॉपिक आकृति Shapes के बारे में बताऊंगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पिरामिड किसी बहुभुज को आधार मानकर, कोई जो बहुभुज है उसको आधार मानकर उसकी सभी भुजाओं पर त्रिभुजाकार पृष्ठ तिर्यक रूप से इस प्रकार खड़ी की जाए कि सभी के शीर्ष एक ही बिंदु पर मिले, तो इससे प्राप्त ठोस आकृति पिरामिड कहलाती है। कि जब हम किसी बहुभुज को आधार मान लें और उसकी सभी भुजाओं पर त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार पृष्ठें जो होती हैं वो तिर्यक रूप से तिर्यक रूप से त्रिभुजाकार पृष्ठें होती हैं, वो इस प्रकार खड़ी की जाएं कि जो सबके शीर्ष हैं वो एक ही बिंदु पर मिले, तो इससे प्राप्त ठोस आकृति पिरामिड कहलाती है। तो आपने पिरामिड देखा, ठीक है। इसमें देखना है कि तिर्यक पृष्ठों की संख्या, अगर आपसे पूछा जाए कि पिरामिड में तिर्यक पृष्ठों की संख्या जो है वो निकालिए। तिर्यक पृष्ठों की संख्या क्या होती है? जो तिर्यक पृष्ठ है, जो तिरछी लाइनें हैं, वो अगर आपको काउंट करनी हो कि एक प्रिज्म दे, को दे दिया गया, आपको एक पिरामिड दे दिया गया है और बोला गया है कि इसमें तिर्यक पृष्ठों की संख्या निकालिए, जो तिरछी लाइनें हैं उनकी संख्या निकालिए, तो क्या होगा, जो आधार है, आधार में जो भुजा की संख्या होगी वही क्या हो जाएगा, वही तिर्यक पृष्ठों की संख्या हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कुल पृष्ठों की संख्या। अगर आपको बोले कि कुल पृष्ठों की संख्या निकालिए, तो जो आधार में भुजा की संख्या है, कि जब अगर बोलेगा त्रिभुज तो आधार में भुजा की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। अगर बोलेगा पंचभुज तो आधार में भुजा की संख्या कितनी हो जाएगी, पांच हो जाएगी। तो जब तिर्यक पृष्ठों की संख्या निकालनी होगी, अगर हमको त्रिभुज की निकालनी होगी तो आधार में भुजा की जो संख्या हो जाएगी तीन, वही हमारे तिर्यक पृष्ठों की संख्या हो जाएगी। नेक्स्ट है कुल पृष्ठों की संख्या। तो जो आधार में पृष्ठों की संख्या कैसे निकालेंगे, आधार में जो भुजा की संख्या है, जो आधार में भुजा की संख्या तीन होगी और उसमें प्लस वन कर देंगे तो वो क्या हो जाएगी, कुल पृष्ठों की संख्या हो जाएगी। नेक्स्ट देखा कुल कोणों की संख्या निकालनी है तो आधार में भुजा की संख्या प्लस वन, कुल कोणों की संख्या भी ऐसे ही फाइंड हो जाएगी। कैसे कि अगर तीन है, तीन प्लस वन बराबर चार। कुल कोणों की संख्या, कुल कोणों की संख्या कैसे आती, आधार में भुजा की संख्या मल्टीप्लाई टू, आधार में भुजा की संख्या जैसे तीन हो गई और उसकी मल्टीप्लाई अगर टू से कर दी तो छः, तो कोणों की संख्या कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन की बात करते हैं तो किसी पंचभुज पिरामिड के बारे में कौन सा कथन सत्य है। मैं ऑप्शन पढ़ूंगी। पहला ऑप्शन है इसमें पांच पंचभुजाकार सतहें होती हैं, इसमें पांच पंचभुजाकार सतहें होती हैं। दूसरा है इसका आधार पंचभुज और पांच त्रिभुजाकार सतहें एक बिंदु पर मिलती हैं। इसका आधार जो है वो पंचभुज होता है और पांच त्रिभुजाकार सतहें जो होती हैं वो एक बिंदु पर मिलती हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें दो पंचभुजाकार सतहें और पांच आयताकार सतहें होती हैं। इसमें दो पंचभुजाकार सतहें होती हैं और पांच आयताकार सतहें होती हैं। चौथा है, इसमें पांच पंचभुजाकार सतहें और पांच आयताकार सतहों से जुड़ी होती है। मैंने आपको बताया था कि जो आधार होता है, बहुभुज का आधार होता है, उसको मानकर उसकी सभी भुजाओं को त्रिभुजाकार पृष्ठें तिर्यक रूप से इस बिंदु पर खड़ी की जाए कि सभी के जो शीर्ष हैं वो एक ही बिंदु पर मिलते हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट ऐसा है कि इसका आधार क्या होता है, पंचभुज। जो पंचभुज होगा उसका आधार क्या होगा, पंचभुज होगा। और जो पांच त्रिभुजाकार सतहें हैं वो क्या होंगी, एक बिंदु पर मिलेंगी। तो यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो जो ऑप्शन बी है आपका, इसका आधार पंचभुज और पांच त्रिभुजाकार सतहें हैं एक बिंदु पर मिलती हैं, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं प्रिज्म के बारे में। किसी बहुभुज को आधार मानकर इसकी सभी भुजाओं पर आयताकार फलकें ऊर्ध्वाधर खड़ी करके, इसमें क्या है कि आयताकार फलके हैं। कैसी फलके हैं, आयताकार फलके, ऊर्ध्वाधर खड़ी करके आधार के सर्वांगसम आकार का ढक्कन ऊपर बंद कर दिया जाए। मतलब जैसे नीचा बना नीचे बना होगा फलक, वैसे ही सेम जो होगा वो ऊपर होगा, वैसी ही आकृति क्या होगी, ऊपर होगी। इसमें लिखा हुआ है किसी बहुभुज को आधार मानकर इसकी सभी भुजाओं पर आयताकार फलके ऊर्ध्वाधर खड़ी करके आधार के सर्वांगसम आकार का ढक्कन जो है वो ऊपर बंद कर दिया जाए तो इससे प्राप्त ठोस जो होता है वो प्रिज्म कहलाता है। अब इसमें देख लेते हैं पार्श्व पृष्ठों की संख्या कैसे निकालेंगे। आधार की भुजाओं की संख्या, तो जो आधार की भुजाओं की संख्या है उससे पार्श्व पृष्ठों की संख्या निकालेंगे। इससे क्या होता है, इससे एक दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। ठीक है, दूसरा है कुल पृष्ठों की संख्या। तो कुल पृष्ठों की संख्या कैसे निकालेंगे, आधार में भुजाओं की संख्या प्लस टू। कैसे निकालेंगे, आधार में भुजाओं की संख्या प्लस टू। कुल कोनों की संख्या कैसे निकालेंगे, आधार में भुजाओं की संख्या, जो आधार होगा आपका त्रिभुजाकार है तो तीन हो जाएगा, पंचभुजाकार है तो पाँच हो जाएगा, षटभुजाकार है तो छः हो जाएगा। ठीक है, तो आधार में भुजाओं की संख्या मल्टीप्लाई टू। कोनों की संख्या कैसे निकलेगी, आधार में भुजाओं की संख्या मल्टीप्लाई टू। कुल कोनों की संख्या निकालनी है तो आधार में भुजाओं की संख्या मल्टीप्लाई थ्री, क्या हो जाएगी, आधार में भुजाओं की संख्या मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगी। क्वेश्चन है आपका, एक क्वेश्चन कर लेते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा अच्छे से। क्वेश्चन है किसी त्रिभुजाकार आधार वाले प्रिज्म में कुल कोनों की संख्या होगी। कोई जो त्रिभुजाकार आधार वाला प्रिज्म है, मतलब आपको फॉर्मूला जो लगाने हैं वो प्रिज्म के लगाने हैं फॉर्मूले, और आधार कैसा है, त्रिभुजाकार है। ठीक है, और कोनों की संख्या फाइंड करनी है, आपने फॉर्मूला भी याद रखा है। तो कोनों की संख्या बराबर होता है प्रिज्म में आधार में भुजाओं की संख्या मल्टीप्लाई टू। त्रिभुजाकार आधार है तो आपने क्या पढ़ा था, आधार में भुजाओं की संख्या, तो आधार क्या हो जाएगा, त्रिभुजाकार है तो त्रिभुजाकार में क्या होती है, तीन होती है, तीन लाइन होती है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, तीन मल्टीप्लाई टू का मल्टीप्लाई करना है, कोनों की संख्या फाइंड करने के लिए मल्टीप्लाई टू करना है, तो बराबर क्या हो जाएगा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो हमारी कोनों की संख्या कितनी हो गई, सिक्स हो गई। तो एक किसी त्रिभुजाकार आधार वाले प्रिज्म में प्रिज्म में कोनों की संख्या कितनी हो गई, सिक्स हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी षटभुजाकार आधार वाले प्रिज्म के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो पढ़ लेते हैं। तो पहला है, इसकी छह षटभुजाकार फलकें होती हैं। इसकी क्या है, छह षटभुजाकार फलकें होती हैं। दूसरा है, इसकी सभी सतहें षटभुजाकार होती हैं। तीसरा है, इसका आधार षटभुजाकार है जो छह त्रिभुजाकार फलकों से घिरा होता है। नेक्स्ट है, इसका आधार और ऊपरी सतह षटभुजाकार होती है जो कि छह आयताकार सतहों से जुड़ा होता है। देखिए मैंने आपको पहले बताया था कि प्रिज्म के फाइंड करने के लिए क्या करें, तो किसी बहुभुज को आधार मानकर, इसकी डेफिनेशन फिर से दोहरा रही हूँ, किसी बहुभुज को आधार मानकर इसकी सभी भुजाओं पर आ, पर आयताकार फलकें ऊर्ध्वाधर खड़ी करके आधार के सर्वांगसम आकार का, आधार के जैसा आधार है वैसा ही आपको उसके आकार का ढक्कन ऊपर बंद कर दिया जाए तो उसको क्या कहते हैं, प्रिज्म कहते हैं। तो सेम यहाँ पे एक ऑप्शन है कि इसका आधार और ऊपरी सतह जो है वो षटभुजाकार होती है, कि जैसी आधार होगी वैसे ही जो है उसका जो ऊपरी सतह होगी वो भी वैसी होगी, जो कि छह आयताकार सतहों से जुड़ी होती है। तो यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, यही वाला करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा जो Maths Pedagogy का, Maths Pedagogy में जो टॉपिक था आकृति, वो यहाँ पे ख़त्म हुआ। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके आगे का टॉपिक कराऊंगी। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।